किसी ओफिस में लगे इस प्रिंटर पर लगने वाले टोनर की कीमत है धाई हजार रुपए और इसे हर पंदरा दिन में बदलना पड़ता है लेकिन सितंबर से इसे आधे दाम यानि सिर्फ बारा सो पचास रुपए में दोबारा रिफिल करवाया जा सकेगा इसके लिए लोजिस्टिक्स कमपनी एर फ्रेट लिमिटेड यानि एयर फिल ने ऑस्ट्रेलिया की कार्टरेज वर्ल से करार किया है वैसे अब भी कार्टरेज का रिफिल होता रहा है लेकिन किसी ब्रैंड का इसके साथ भरोसा नहीं मिलता है लेकिन कार्टरेज वर्ल रिफिल किये हुए टोनर्स और कार्टरेज पर गारेंटी देगा और किसी तरह की शिकायत पर रिफ्लेस्मेंट या फिर पूरा रिफेंड भी देगा देश के 1400 करोड रुपए के कार्टरेज और टोनर के बाजार पर कबजा करने के लिए कमपनी पहले साल में 20 फ्रेंचाइजी आउटलेट खोलेगी जिसे अगले चार साल में धाई सौ करने का इरादा है और रिफिल करवाना शाय जेब के लिए जितना फाइदेमंद है उतना ही हमारे परियावरन के लिए भी क्योंकि हर फेंके गई टोनर को नष्ट होने में धाई सौ साल तक लग जाते हैं मनीश पंथ, आवाज, मुंबाई Lending rates really seeing quite a bit of an upswing there. Well moving on India is increasingly becoming an attractive market even for small niche companies from around the world In a move to bring in cartridge ink refilling into the retail sector in India AFL has tied up with Cartridge World, an Australian company. The tie-up has AFL as the master franchisee for the Indian subcontinent where they will introduce the unique cartridge refilling concept through Cartridge World stores to consumers and businesses. Refilling cartridges has been mostly unorganized sector in India and AFL and Cartridge World hopes to make the most of the 100 billion dollar printer industry which has scope of growing in India too.